Guys welcome back to the fifth episode of gaming news episode. आप सभी का welcome है और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Valorant mobile, Just Cause mobile और भी कुछ अदर गेम्स के बारे में। सो बहुत इंटरेस्टिंग से वीडियो होने वाले है, इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखना और make sure please subscribe this channel. 2K subscribers करने हैं चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी, तो प्लीज़ नहीं बनते हो सब्सक्राइब करके जरूर जाना। तो without wasting let's go start, so let's begin in the video. तो अब हम बात करते हैं जी टी ए ट्रायोलॉजी के बारे में। तो आज से हफ्ते भर पहले ये लॉन्च हो चुका है अपने सारे पीसीज वगैरह पे। आप इसको जाके ख़रीद सकते हो या फिर कुछ जुगाड़ लगा के डाउनलोड भी कर सकते हो। और इसका जो मोबाइल वर्जन है वो नेक्स्ट ईयर आ जाएगा 2022 में, ऐसा इन्होंने कंफर्म भी कर दिया है। और जो ग्राफिक्स है काफ़ी अच्छे हैं इसके अंदर, मतलब मज़ा ही आ जाएगा इसको खेल के आपको। तो पीसी की सुविधा है आपके पास या फिर घर के आसपास कोई प्ले स्टेशन वगैरह वाला है कोई आपके पास, या फिर कोई साइबर वाला, साइबर कैफे वाले, तो आप जाके ज़रूर खेलना है इस गेम को। मैंने तो इसको अपने पास वाले साइबर कैफे में जाके खेल लिया है क्योंकि मेरा पीसी के अंदर ये नहीं चल रहा था, तो बहुत दिक्कत आई मेरे को। तो अगर इसका मोबाइल एडिशन के अंदर कोई मोड्स वगैरह आते हैं तो मैं उसका जुगाड़ बना के आपके लिए गेम प्ले वीडियो ज़रूर लाऊंगा। तो प्लीज़ अपना जो सजेशन है प्लीज़ वीडियो के एंड में मतलब कमेंट में दे देना कि आपको गेम कैसा लगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हमारे गेमिंग बाइट्स की तरफ। तो स्क्वायर एनिक्स ने कम बैक कर लिया है, back to back two games दे दी हैं। एक का नाम है जस्ट कॉज मोबाइल और दूसरे का नाम है फाइनल फैंटेसी 2, जिसके अंदर से मुझे फाइनल फैंटेसी 2 अच्छा लगा, जिसका गेम प्ले भी मैंने डाल दिया है। तो आपने देखा तो गेम प्ले देख लो। जस्ट कॉज मोबाइल जो है उसका एक बीटा फेस है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसको डाउनलोड करो और आपको वी पी एन लगा के डाउनलोड करना पड़ेगा। फिर इंटरनल जो साइज़ है उसकी एक से डेढ़ जी बी होगी, ठीक है। तो गेम के ग्राफिक्स मतलब उतने अच्छे नहीं हैं, कट सीन्स अच्छे डाले थे लेकिन जो गेम प्ले है वो उतना अच्छा नहीं है। ड्रोन व्यू वाला है तो भाई एकदम इतना टाइम लिया इन्होंने इनको डेवलप करने में और ऐसा सड़ा सा गेम बना के दिया है, तो भाई पब्लिक रिएक्शन बिल्कुल ही बेकार है। तो होप करते हैं कि जो नए अपडेट्स आने वाले हैं इस गेम के, तो उसके अंदर जो ड्रोन कैमरा है उसको अलग करें और इसके अंदर थोड़ा इंप्रूवमेंट करें ग्राफिक्स के अंदर। ऐसा तो इन्होंने कहा है कि हम कॉल ऑफ ड्यूटी जैसा गेम देंगे और उसका मल्टीप्लेयर एकदम तगड़ा है और भाई इसके कॉल ऑफ ड्यूटी के आसपास भी नहीं लग रहा है ये, ठीक है। तो देखते हैं फ्यूचर में कोई अपडेट्स आते हैं तो मैं आपको वीडियो तो बता दूंगा, उसका गेम प्ले भी खेलेंगे हम अगर अच्छे अपडेट्स आते हैं तो। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट गेम की तरफ।
valorant mobile के फर्स्ट क्लोज बेटा की हम बात करें तो जस्टिन ह्यूलंग जो जनरल मैनेजर है उन्होंने कंफर्म करा था कि आखिरी क्वार्टर के अंदर हमको जो फर्स्ट बीटा है valorant mobile का वो देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। फाइनल दिन चल रहे हैं नवंबर के, दिसंबर आने वाला है, तो देखते हैं भाई दिसंबर में आता है कि नहीं आता है, लेकिन इसके ज़्यादा चांसेस अब जनवरी या फरवरी के महीने के अंदर ही है। सॉरी मैं ऐसा कहने के लिए बोल रहा हूँ, लेकिन valorant mobile वाले भी ऐसा चाहते हैं कि जो गेम है वो डेड ना हो, मतलब अभी बीटा आए फिर गेम बंद हो फिर एक और बीटा आए, तो वो गेम को कंटिन्यूस रन करना चाहते हैं ताकि गेम डेड ना हो। और कुछ और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें भी वो कर रहे हैं। साथ ही में वो कुछ जॉब लिस्टिंग्स भी डाली थी उन्होंने जो उन आप मैंने आपको वीडियो में ज़रूर बताई थी। और यहाँ पर उन्होंने एक और जॉब लिस्टिंग डाली है, यहाँ पर उन्होंने कंफर्म भी कर दिया कि यहाँ पर जॉब लिस्टिंग है। तो गेम की डेवलपमेंट जो है, वो बहुत स्पीड से चल रही है तो होप लगा कर रखो। PROJECT M की बात करें तो भाई वो एकदम गायब से हो चुके हैं और उनकी अभी तक कोई न्यूज़ ही नहीं आई। भाई मैं क्या बताऊँ तुमको, सही बताऊँ तो ठीक है। तो दिसंबर जनवरी है भाई, देखते डायरेक्ट वो ओपन बीटा ही डाले या फिर आप डायरेक्ट ग्लोबल ही लॉन्च करें उस गेम को। मतलब ग्लोबल नहीं चाइनीज़ वर्जन ही आएगा उसका ग्लोबल नहीं नहीं तो अभी तक वो बैन हो जाता। नेट इसकी तरफ़ से आया तो ठीक है। तो PROJECT M की तो यही न्यूज़ है अभी तक कि आप अब वो उसका जो ग्लोबल वर्जन है वही आएगा या फिर ओपन बीटा जो खेलो आप वो आएगा, ठीक है। और तो कोई चांसेस तो नहीं लग रहे, ठीक है। तो ये तो थे हमारा PROJECT M के बाद, बढ़ते हमारे नेक्स्ट गेम की तरफ़।
फ्री फायर यहाँ पर जीत चुका है पूरे ईयर का ई स्पोर्ट्स गेम ठीक है, जो वर्जिन की तरफ़ से था तो कॉन्ग्रेट्स जो भी फ्री फायर खेलते हैं, पबजी वगैरह को नहीं मिला, क्योंकि पबजी बैन था ना इसलिए, वरना भाई हमारा पबजी आता पहले। लेकिन भाई कोई हिट नहीं, कोई दिक्कत नहीं, सब हम साथ है, समर्थन हैं, कोई भी लड़ा लड़ी नहीं करेगा यहाँ पर, ठीक है। गेम इयोन स्टूडियोज यानी कि निखिल मलंकर ने गेम प्ले रिवील कर दिया है, कंसेप्ट आर्ट भी रिवील कर दिया है मुंबई गलीज का, जिसकी रिलीज डेट मैंने आपको बताई थी कि 2022 के एंड में आएगी और उसका जो फाइनल चैप्टर होगा वो 2025 में आएगा। और निखिल मलंकर जी जो हैं वो उस गेम के डेवलपर हैं, इंडियन वाले, और उन्होंने बताया था कि इसका गेम का आर्ट कुछ ऐसे मानना, गेम पूरा ऐसे नहीं होगा, लेकिन आप ऐसा आइडिया लगा सकते हो कि इस गेम के ग्राफिक्स कुछ इस तरीके के होने वाले हैं। So that's for all the video. Hope करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, ये एपिसोड बहुत अच्छा लगा हो आपको तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, नए बंदे हो तो, पुराने हो तो लाइक करके जरूर जाना। वीडियो की रीच बढ़ती है ऐसे तो प्लीज़ यार सपोर्ट करो तुम्हारे भाई को। और क्या मुझे इंग्लिश वीडियोस भी बनानी चाहिए जिससे हम नेशनल जो जनता है उसको इकट्ठा कर सके, तो प्लीज़ अपना सजेशन वीडियो के एंड तक जरूर से देना। और होप करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye, thanks for watching this video, bye bye.